Hello friends, you are welcome on the Guide Youth channel. Today we will talk about the WISE Post Doctoral Fellowship twenty twenty-three and twenty-four. साथियों, आप सबका the guide youth channel पर स्वागत है। साथियों, यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं in detail WISE post doctoral fellowship, जिसमें कि आपको लगभग लगभग वन लाख पर मंथ के हिसाब से स्कॉलरशिप टोटल अमाउंट मिल जाता है। यह एक बहुत ही रिच अमाउंट ऑफ स्कॉलरशिप है, जो कि women in science and engineering, यानी कि गर्ल्स स्टूडेंट को, यानी कि गर्ल्स साइंटिस्ट को, या गर्ल्स जो भी पीएचडी कर चुकी हैं, जो रिसर्च में इंडल्ज हैं या और अधिक अच्छे वे में इंडल्ज होना चाहती हैं, तो उनके लिए ये फेलोशिप प्रोवाइड करवाई जाती है Department of Science and Technology, Government of India के थ्रू। साथियों, इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि एलिजिबिलिटी क्या है, कौन कौन से लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, उनका मास्टर डिग्री किस सब्जेक्ट में होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, इसके साथ ही साथ आपका एज लिमिट क्या होना चाहिए, आपको पैसा कितना मिलेगा और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम लोग इस वीडियो में बातचीत करेंगे। साथियों, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम जानते हैं, यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं, Government of India, Ministry of Science and Technology, Department of Science and Technology, Technology Bhavan, New Delhi, Mehrauli Road, New Delhi, यहाँ पर ये दे रखा है। यहाँ से ये सब कुछ गवर्न होता है, यानी कि इन्हीं के द्वारा ये सुपरविजन में काम किया जाता है। D S T जिसको बोलते हैं, Department of Science and Technology. चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले अब हम जान लेते हैं इसके इंट्रोडक्शन के बारे में। यहाँ पर दे रखा है वाइज फेलोशिप। वाइज का मतलब है women in science and engineering. इसको किरण, वाइज किरण डिवीजन बोलते हैं, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ यानी कि D S T के थ्रू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर ये वर्किंग वर्क करता है और वहीं से ये सारी चीज़ें गवर्न होती हैं। चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि यहाँ पर ये एड्रेस दिया हुआ है। यहाँ पर अगर आपको कोई डाउट है तो आप इनको कॉल करके या ईमेल करके पूछ सकती हैं। आगे ये अप्लाई करने का गाइडलाइन क्या है, जो एज है साथियों, सबसे इंपॉर्टेंट बात, एज जो है twenty seven to sixty years तक के लोग इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। पहली बात तो ये हो गई एज की। अब साइंटिफिक डिसिप्लिन क्या होना चाहिए जिसमें आप रिसर्च करना चाहती हैं, उसमें होना चाहिए या तो physical and mathematical sciences, chemical sciences, या life sciences, earth and atmospheric sciences, engineering and technology, या इनसे एलाइड भी अगर कोई आपका टॉपिक है या सब्जेक्ट है तब भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं। एलिजिबिलिटी क्या है? एलिजिबिलिटी ये है कि आपके पास कोई परमानेंट जॉब नहीं होनी चाहिए। पहली बात ये कि आपके पास कोई भी परमानेंट जॉब नहीं होनी चाहिए, यानी कि आप एम्प्लॉयड ना हो। अगर आप कहीं गेस्ट फैकल्टी हैं या किसी एक शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट में अगर आप ऑलरेडी टेम्प्रोरी आपका एम्प्लॉयमेंट है, अगर वहाँ पर वर्किंग है, तो आप उसको क्विट करके यहाँ भी आप जो है ज्वाइन कर सकती हैं। क्विट आपको तब करना होगा जब आपका वाइज फेलोशिप में सिलेक्शन हो जाएगा तब, उससे पहले नहीं। उससे पहले आप वर्क करते रहिए। जिस डेट में आपका सिलेक्शन हुआ वाइज फेलोशिप में, वाइज पीडीएफ प्रोजेक्ट में, उस दिन से आप वहाँ से क्विट कीजिए, यानी कि अपने प्रीवियस एम्प्लॉयमेंट को और इसमें जो है ज्वाइन कर लीजिए इसको।
ये बात होगी साथियों। और इसके साथ ही साथ आपकी जो है पीएचडी डिग्री होनी चाहिए, जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है ये आपका जो है पीएचडी डिग्री कंप्लीट होना चाहिए, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। पीएचडी हो या एमडी हो या एमएस हो या एमडीएस हो, तभी आप इसको फॉर्म को अप्लाई करने के एलिजिबल होंगे। यानी कि जो मेन चीज़ है बस जो है एज मिनिमम जो है ट्वेंटी सेवन ईयर्स और मैक्सिमम जो है सिक्सटी ईयर्स और आपकी पीएचडी डिग्री। अगर आप किसी प्रोजेक्ट में ऑलरेडी इन्वॉल्व हैं तब भी कर सकती हैं, नहीं इन्वॉल्व हैं तब भी कर सकती हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होनी है। आगे फाइनेंशियल सपोर्ट कितना मिलना है दोस्तों, यहाँ पर आपको जो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड जो है बेसिक मिलेगा। इसके अलावा जो है तीन लाख रुपए तक मिनिमम तो आपका जो है टू लाख मिलेगा ही, लेकिन मैक्सिमम जो है थ्री लाख जो है ईयरली ग्रांट जो मिलेगा आपको रिसर्च के लिए। और इसके साथ ही साथ ट्वेंटी सेवन परसेंट अगर आप दिल्ली में रहती हैं तो, यानी कि जो कैटेगरी वाइज सिटी को मिलती है कि एक्स कैटेगरी का सिटी है, वाई या जेड कैटेगरी का, तो दिल्ली में अगर आप किसी रिसर्च इंस्टीट्यूट में या मेट्रो सिटी में अगर आपका इंस्टीट्यूट है जहां से आप प्रोजेक्ट करना चाहती हैं, पीडीएफ करना चाहती हैं, तो वहां पर ट्वेंटी सेवन परसेंट यानी कि ये लगभग आपका जो है पंद्रह हज़ार साढ़े चौदह हज़ार यानी लगभग पंद्रह हज़ार के नियर अबाउट आपका जो है ये चार हो जाता है। फिफ्टी फाइव का ट्वेंटी सेवन चौदह हज़ार चार सौ अस्सी रुपये के नियर अबाउट ये बनता है। तो इस प्रकार से आपका ये लगभग लगभग जो है ninety four thousand five hundred के नियर अबाउट सब मिला करके ये आपका जो है बन जाएगा अगर आप देखेंगे तो पर मंथ के हिसाब से। तो यह एक बहुत ही रिच अमाउंट है, यानी कि लगभग लगभग ये आपका जो है ninety four thousand five hundred इतना जो है पर मंथ आपको फेलोशिप मिलनी है। और इसका जो ड्यूरेशन है वो जो है थ्री इयर्स का है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है साथियों कि आपको तीन साल तक ये बहुत ही शानदार एक हैंडसम अमाउंट मिलना है। और one of the most important thing is this कि जब आप पीडीएफ करती हैं कहीं से भी, स्पेशली इन इंडिया या बाहर से भी, तो ये जो पीडीएफ का जो ड्यूरेशन होता है यह आपका जो है रिसर्च तो करती ही हैं, रिसर्च एक डिग्री मिल जाती है और इसके साथ ही साथ आपको जो है एक्सपीरियंस सेट भी काउंट हो जाता है। यानी कि आगे जब आप कहीं जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब में अप्लाई करें या साइंटिस्ट की जॉब में अप्लाई करें तो आपका ये जो है तीन साल का एक्सपीरियंस भी काउंट हो जाएगा। अगर हम टीचिंग में अगर हम बात करते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब की बात करते हैं, तो उसमें जो है वन ईयर टीचिंग एक्सपीरियंस का मिलता है आपको two points out of hundred. तो अगर तीन साल का आपका ये पीडीएफ हो जाता है तो इसमें आपको जो है सिक्स पॉइंट का ये काम हो जाएगा। तो इसका भी बहुत बड़ा फ़ायदा होना है। जैसे अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब के लिए फॉर्म अप्लाई किए जा रहे हैं, अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में या आई I Ts में भी अप्लाई किए जाते हैं, तो वहाँ पर भी आपको जो है ये टीचिंग एक्सपीरियंस के तौर पर ही आपका पीडीएफ काउंट होता है। पीएचडी टीचिंग एक्सपीरियंस के तौर पर काउंट नहीं होता है, बट पीडीएफ ये काउंट होता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है साथियों, ये बहुत ही एक जो है गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसमें फॉर्म जरूर आप अप्लाई करें। फॉर्म अप्लाई करने के लिए आप जो है इस वेबसाइट पर जाके अपना फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं, इसको ध्यान में रखें। यहाँ पर आपका जो है सब कुछ पड़ा हुआ है, आपका रिसर्च प्रपोजल कैसा होना चाहिए, किस तरीके से आप फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं, अपना डॉक्यूमेंट आपको कहाँ भेजना है, आप वहाँ पर फॉर्मेट भी सब कुछ दिया हुआ है कि कौन सा डॉक्यूमेंट किस फॉर्मेट में होना चाहिए। तो यहाँ पर सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, तो आप इस प्रकार से फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं आसानी से।
और साथियों, सबसे इम्पोर्टेंट बात कि फॉर्म अप्लाई करते समय आप सभी चीज़ों का बहुत ध्यान से केयरफुली सही सही अप्लाई करें और इसका कोई लास्ट डेट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कोई लास्ट डेट नहीं है, जब भी ये पूरे ईयर जो है ओपन रहता है फॉर्म, लेकिन ये हमेशा जो है मंथली वाइज नहीं होता है। ये जो है आपको कोई प्रोजेक्ट है उसमें आपको इन्वॉल्व होना है, आपको अपना एक जो है रिसर्च प्रपोजल अच्छे से बनाना है, रिसर्च प्रपोजल का फॉर्मेट वगैरह क्या होना चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएंगी। तो आप वहाँ से आप देख करके जो है फॉर्म अप्लाई कर लीजिए। यहाँ पर दे रखा है this portal is open throughout the year. Selection के बाद आपको जो है एक ग्रुप ऑफ रिसर्च साइंटिस्ट किसी जो है प्रिंसिपल इन्विजिलेटर के अंडर काम करना होता है, जो कि आप उनके साथ दो तीन लोग या आप अकेले भी काम कर सकते हैं, ये भी हो सकता है। तो उसी के अकॉर्डिंग आपको काम करना है। बेहतरीन ये होता है कि आप किसी जो है प्रोफेसर के अंडर या साइंटिस्ट के अंदर आप उनसे पहले से कंसल्ट कर लें, अपना जो है रिसर्च एरिया तय कर लें और उनसे आप बातचीत करके एक प्रपोजल बना लें और उन्हीं के अंडर काम करें, तो ये ज़्यादा बेहतर होता है, आसानी होती है आपको सिलेक्शन प्रोसीजर में भी। जिस दिन आपका सिलेक्शन होगा उस दिन से आपका थ्री इयर्स तक के लिए ये जो है प्रोजेक्ट मैक्सिमम थ्री इयर्स तक के लिए होता है, उससे ज़्यादा जो है आपको टाइम नहीं मिलता है। अगर कम टाइम का अगर आपका प्रोजेक्ट है तो कम टाइम में भी आप सबमिट कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो है थ्री इयर्स का होगा। तो थ्री इयर्स आप कर ही लें तो बेहतर होगा, क्योंकि एक तो हैंडसम अमाउंट मिल रहा है और उसके साथ ही साथ आपको जो है रिसर्च की डिग्री भी मिल रही है, एक हाईएस्ट डिग्री, और उसके साथ साथ आपको जो है टीचिंग एक्सपीरियंस का भी मिल रहा है। इसमें आपको जो है एक जो मेंटर होगा वो ये ध्यान रखना है कि प्रिंसिपल इन्विजिलेटर होगा, कोई उसी के अंडर आपको काम करना होगा, इस बात को ध्यान रखना है। आपके हस्बैंड या आपका कोई क्लोज रिलेटिव आपका जो है प्रोजेक्ट का मेंटर नहीं हो सकता है, इस बात को भी ध्यान रखना है। इन सब चीज़ों का ध्यान में रखते हुए आपको अपना जो है फॉर्म जल्द as soon as possible apply कर देना है, इस बात। और लास्ट में ये बात ध्यान रखें कि आपको एच आर ए वगैरह सारी चीज़ें मिलेंगी और इसमें जो स्पेशली मेन बात यह है कि जो आपको अमाउंट मिलता है वो एनुअल बेसिस पे मिलता है, मंथली नहीं आता, एनुअल बेसिस पे आता है, इसमें दे रखा है। और आप चाहें तो इंस्टीट्यूट स्पेशल केस में आपका इंस्टीट्यूशन और आपका इन्विजिलेटर यानी कि जो साइंटिस्ट हैं या प्रोफेसर हैं वो भी चेंज हो सकते हैं, लेकिन बहुत ही स्पेशल केस में बहुत ज़्यादा मजबूरी होती है तब ऑलमोस्ट जो है नाइन्टी नाइन परसेंट केसेस में कहीं भी चेंजेज नहीं होता है, लेकिन बहुत मजबूरी होती है तो वो चेंज हो सकता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। तो कोशिश करना यह है कि जहाँ पर आप रहें वहीं पर करें, ताकि बाद में फिर से ट्रांसफ़र की आपको इंस्टीट्यूट ट्रांसफ़र की या मेंटर ट्रांसफ़र की ज़रूरत ना पड़े। लीव जो है मैक्सिमम जो है आप जो है थर्टी डेज तक जो है बिना डी एस टी को इन्फॉर्म किए ले सकती हैं ज़रूरत पड़ने पर, लेकिन आपको जो है प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर जो होते हैं उनसे जो है आपको परमिशन ले लेनी चाहिए होती है। चेंज ऑफ होस्ट इंस्टीट्यूशन, इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं कि बहुत रेयर केस में ये चेंज हो सकता है। मेंटर चेंज ये भी बहुत रेयर केस में ही हो सकता है, उसमें भी आपको दूसरे जिस मेंटर के पास आप जाना चाहती हैं उनसे आपको एन ओ सी लाना होगा और जिनको छोड़कर जा रही हैं उनसे भी लेना होगा, फिर इंस्टीट्यूशन से लेना होगा। ये थोड़े जो है जो है एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज हो जाते हैं, इसलिए इस पर जो है बहुत जो है इसको इनकरेज नहीं किया जाता है कि आप इंस्टीट्यूट या जो है मेंटर चेंज करें। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। एक्सटेंशन थ्री ईयर्स से ज़्यादा नहीं मिलेगा, फेलोशिप भी आपको मैक्सिमम थ्री ईयर्स तक ही मिलेगी, इसका भी ध्यान रखना है। ईयरली जो है इंस्टॉलमेंट में आपका फाइनेंशियल जो है सारी चीज़ें आती हैं। तो थोड़ा सा ये बात है कि एक साल में ही आपका सब कुछ, जिससे एक साल कंप्लीट होगा तब आपको फेलोशिप आएगी, पहले जो है आपको काम करना होता है। इसलिए ज़रूरत होती है कि आप जो है एक जो है अपने इन्विजिलेटर के साथ मिलकर ही काम करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और ये टाइम है कि आप फॉर्म जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दें, ताकि अभी फॉर्म अप्लाई कर देंगे तो जो पूरा प्रोसीजर होगा आपका, पूरा document verification, research proposal and interview, interview भी सिलेक्शन में बहुत काम आता है। तो इसलिए प्रपोजल और जो इंटरव्यू आपका नवंबर दिसंबर तक कंप्लीट हो जाएगा, तो फिर जो है आपको जनवरी फरवरी तक सिलेक्शन हो जाएगा और फिर जो है अगले फाइनेंशियल ईयर से आपको जो पैसे मिलने और आपकी ज्वाइनिंग वगैरह सब कुछ आसानी से हो जाएगी। इस बात का ध्यान रखना है। सारी चीज़ें आपको जो है हार्ड कॉपी कहीं कुछ नहीं भेजना है, आपको सब कुछ सॉफ्ट कॉपी में भेजना है। वेबसाइट पर दिया हुआ है, वहाँ से आप ज़रूर देख लें। तो इस प्रकार से आप सारा चीज़ें टाइमली आप अप्लाई कर लें तो बहुत ही बेहतरीन रहता है। ये आपका काउंट होता है फाइनेंशियल ईयर इंस्टॉलमेंट के लिए। तो आप कोशिश करेंगे कि जनवरी फरवरी तक यानी कि मार्च अप्रैल तक अगर ज्वाइन कर लेंगी तो आपको नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में पूरा पैसा आपको टाइमली मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रोग्रेस इवैल्यूएशन एंड मॉनिटरिंग, ये सारी चीज़ें होती हैं, आपको अपने मेंटर से साइन करवा करके D S T की वेबसाइट पर अपलोड करना होता है। ये सारी चीज़ें आपको ऑटोमेटिक करते रहना है, इसके लिए आपको मांगा नहीं जाएगा। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो भी ये प्रोजेक्ट है उसका, तो उसमें आप काम करें और टाइमली अपना जो है प्रोग्रेस रिपोर्ट भी सबमिट करती रहें। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में भी यहाँ पर बातें की गई हैं कि आप कहीं से भी किसी का प्रोजेक्ट चुराएंगे नहीं, किसी का जो है कॉन्सेप्ट को चुराएंगे नहीं, आपको कुछ न्यू करना होगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। चलिए साथियों, ये है इंपॉर्टेंट बात। आप as soon as possible website पर जा करके सारी चीज़ें चेक करके वहाँ पर फॉर्मेट दिया हुआ है कि आपको कौन सा डॉक्यूमेंट किस फॉर्मेट में चाहिए, आपका रिसर्च जो है प्रपोजल किस फॉर्मेट में चाहिए, कैसे होना चाहिए, टॉपिक और सारी चीज़ें दी हुई हैं। तो वहाँ से आप जो है देख करके और form as soon as possible verification करवा करके जो है आप फॉर्म अप्लाई कर लें। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकती हैं, हम रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। आप सबको इस चैनल की ओर से बेस्ट विशेष। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।